हेलो फ्रेंड्स भारत सरकार के द्वारा आर्थिक रूप से कमजोर नागरिकों को पेंशन के माध्यम से आर्थिक साहता प्रदान करने के लिए इंद्रिया गांधी राष्टी पेंशन योजना चलाया जा रहा है वहीं इस योजना को 9 नवंबर 2007 से प्रारंप किया गया है आपको बता दें कि यह योजना केंद्र सरकार की योजना है जो 36 गड़ राज्य में भी लागू है और यह योजना केंद्र सरकार के समाज कल्यान विभाग के द्वारा संचालित एक योजना है अब यदि प्रावधान की बात करें तो इस योजना के अंतरगत भारत के सभी व्रिध जनों को सामिल किया गया है यानि कि इस योजना के अंतरगत BPL परिवार के 60 वर्स या उससे अधिक आयू के व्रिध जनों यानि 60-89 आयू के व्रिधों को सामिल किया गया है और इन्हें ही सरकार के द्वारा प्रतीमा 500 रुपे की पेंशन प्रदान की जाती है अब निशकर्ष की बात करें तो यह योजना भारत के व्रिध जनों को आर्थिक सहता प्रदान करके उन्हें समाज में आर्थिक रूप से महत्तो प्रदान करता है तो दोस्तों इसी तरह की इंफोर्मेशन में बने रहने के लिए आप सबी का धन्यवाद